आज का हमारा पाठ है साना साना हाथ जोड़ी पाठ जो है मधु कांकया जी के द्वारा लिखा गया है जैसा कि आपको पता भी होगा यहां पर उनकी हिमाले यात्रा का पहुत सुन्दा शब्तों में चित्रन किया गया है और वो शहर की भागम भाग जिंदगी से ठक चुकी थी और इसलिए उन्होंने सोचा कि कहीं दूर स्थानों की यत्रा की जाए जिससे ही उनकी इस्थानों के बारे में पता चलता है साथ ही हमें अलग-अलग संस्कृतियों के बारे में जानकारी भी प्राप्त जब लेखी का शहरी जीवन से उप जाती हैं तो वो स्थान-स्थान पर यात्रा करने चल पड़ती हैं और यहां पर उन्हीं यात्राओं का उन्होंने मनोरंजक वर्नन किया है लेखी का गंगटोक शहर में तारों से भरे आस्मान को देख रही थी जब वो सिक्खिन में जाती हैं तो रात का समय जो होता है उस समय पर वो तारों से भरे हुए आस्मान को देखती हैं उस रात में इतना समोहन था समोहन यानि वो रात बिलकुल उसे समोहित कर रही थी और वो उस रात में खो जाती है इतना खो जाती है कि उसकी आत्मा जो है वो बिलकुल भावना सुन्ने हो जाती है उसमें कोई भाव ही नहीं रहते हैं और वह धीमे धीमे स्वर में नेपाली भाशा में सुभह सुभह की प्रेयर करने लग जाती है और उस दिन उनको सुभह युम्थांग के लिए जाना था मौसम साफ था फिर भी हलके हलके बादल जो थे वो चाये हुए थे लेकिं यहां पर लेकिका को कंचन जंगा चोटी दिखाई नहीं दी कंचन जंगा परवत की एक चोटी है जिसे देखना वो चाहते थे लेकिन दिखाई नहीं दिया था युम्थांग गंटोक से 149 किलोमीटर की दूरी पर था और उन लोगों का जो गाइड था जिसका नम जीते नार्गे था उसे दिखाने के लिए ले जा रहा था और युम्थांग का रास्ता जो उसमें घाटियों में फूल भरे वे थे रास्ते में उन्हें सहर स्थान पर बौध पताकाई दिखाई दी जिनका कलर सफेद था वाइड था और यह पताकाई अहिंसा की प्रतीख थी शांती की प्रतीख थी यहां पर जीते नार्गे लेखिका को यह बताता है कि यह पताका की मृत्यू हो जाती है दलाई लामा की फोटो भी उसने अपनी गाड़ी में लगा रखी थी और उसने लेकिका को वहा स्थान भी दिखाया जहां पर गाइड फिल्म की सूटिंग हुई थी रास्ते में उन्होंने एक घूमता हुआ चक्र देखा उसका नाम धर्म चक्र था व लगता है कि सभी जगे के आस्थाएं विश्वास अंदविश्वास या पाप पुन्य सब एक जैसे ही हैं कुछ लोग उचाई बढ़ने पर जो उचे रास्तों पर जा रहे थे तो वहां पर बाजार और लोग आधी दिखाई देना कम हो गय थे घाटियों को देखने पर पहाडियों का जो विस्तार रूप है उनका वैभव लेखिका ने अलग ही बताया है और धीरे धीरे जो रास्ता था वो घुमावदार होने लग गया था उन्हें ऐसा लगा कि वो किसी गुफा के बीच में से गुजर रहे हैं और लेखिका बिलकुल चुपचाप थी उसे लग रहा था कि यह सारे द्रश्य उसके भीतर समा जाएंगे जब वो सिल्ली गुड़ी से थोड़ा आगे गए तो तिस्ता नदी आई और तिस्ता नदी का सुंजरे देख करके लेखिका काफी रोमांचित हो गई अभिभूत हो गई बहुत प्रसंद हो गई और वहमन हिमा माले को सलामी देती हैं उनकी जीब जो है रास्ते में तो उसके सुंदर्ता को कैमरे में कैइने लग झाते हैँज़ा हैं ओन्य अशके सुन्दर्य यह जो हुता है उसे देख कर उन्हें लगता है कि उनमें एक नई शक्ती का संचार हो रहा है जितेन कहता है कि आगे चलेंगे तो और भी अच्छे द्रश्य आएंगे तब उसे ऐसा लग रहा है कि कोई जादू की छड़ी घुमा रहा हो आई यह माया और छाया का अनुठा खेल यानि कि जो प्रकरती थी उसका खेल उसे रहष्य जो था उसकी तरह लग रहा था और जीवन का यह सारा रहष्य उसे समझ में आ गया था यानि कि जीवन उसे एक मिस्ट्री की तरह लग रहा था रहष्य की तरह लग रहा था जो उसे समझ में आ गया था पूरा वातावरण जो है सभी रहस्य से भरा हुआ था वहां का सामने उसे तिस्ता नंदी दिखाई दे रही थी सामने धुंद भी थी बादल भी थे हवा जो थी वो धीरे धीरे चल रही थी और चारों तरफ फूल खिले हुए थे और यह सब मिलकर के वातावरण को बहुती सुन्दर एक द्रिश्य प्रदान कर रहे थे लेखा को ऐसा लग रहा था लेकिका को कि उसका अंदर और बाहर सब एक हो गया है और उसकी आत्मा इश्वर के पास आ गई है तभी उसके मूँ से सुभै की प्रातना के बोल निकलते हैं अचानक ही उसका यह भ्रहम तूट जाता है इंद्रजाल तूट जाता है और उसे द सब्सक्राइब लोगों के लिए रास्ता बना रही है और उनकी पीट पर बच्चे बंदे हुए थे देखकर के लेखी का सहम जाती है और उन्हें लगता है कि कि तना कठिन प्रयास यह लोग कर रही है साथ यह मातरित्यू को भी निभा रही है यानि माता का जो फार्ञ है उसे भी निभा रही हैं एक करमचारी ने उन्हें बताया कि यह सभी एक जैसा है मजदूरों के जीवन में यातना का और आस्सूं का वह सत्य को उन्हठी यहां यहां हैं कि यह लोग समाज को अपना कितना कुछ देते हैं लेकिन ये कठीन परिस्तित्यों में भी खिल खिलाते रहते हैं फिर वो आगे चले जाते हैं रास्ते में उन्हें कुछ पहाडी बच्चे मिलते हैं जितेन बताता है कि ये पहाड़ी बच्चे तीन-चार किलोमेटर चल करके उपर पढ़ने के लिए जाते हैं यहां के रास्ते बहुत ही कठीन और तंग होते हैं जगे जगे चितावनी के बोड लगे वे थे कि कृप्या गाड़ी धीरे चलाएं जब सूरज ठल रहा था तो पहाड़ी ओरते लोट रही थी घर को लोट रही थी गाए को चरा कर उनके सिर पर कुछ गठर रखे वे थे लकडियों के और शाम के समय जब उनकी जीप चाय के ब चारों और इंद्र धनुशे रंग अपनी चटा विखे रहे थे और इत्ता सारा जब उसने संजर्य देखा संदर्ता देखी तो वह चीखने चिलाने लगी खुशी से चीख रही थी लायूंग में जब वह आते हैं तो वहां के मकान छोटे छोटे लकड़ी से बने हुए थ और अपनी ठकान को उतारने के लिए लेखिका तिस्ता रधी के किनारे पत्थर पर बैठ चाती है और महा का संदर्य निहाने लगती है इस सफर ने लेखिका को दाशनिक बना दिया यह अब हर चीज के बारे में सोचने लगी जीवन के हर चीज के बारे में सोचने लगी फि के साथ में थी उसने भी बहुत अच्छा रित्य किया वे लोग उस समय समुंद्र से 14,000 फीट की उचाई पर यहां पर किसी ने बताया कि यहां प्रदूशन के कारण अब स्नोफॉल बहुत कम हो गया है और कटाव को अभी तक टुरिस्ट स्पार्ट नहीं बनाया गया है इसलिए यहां पर टुरिस्ट कम आते हैं और यहां के बातावरण ने रिशी मुनियों को भी प्रेणा दी होगी ऐसा लेखिका को हिमालय को देख करके लगता है थोड़ा आगी जाने पर उन्हें फोजी छावनियां दिखाई देती हैं और थोड़ी दूर पर चीन की सीमा थी वहां पर उन्होंने देखा कि फोजी किस प्रकार से कड़कडाती ठंड में बहुत सार है तो बहुत जादा नवंबर दिसंबर जन्वरी की ठंड में यह कैसे रहते होंगे वहां जाने का रास्ता भी बड़ा खतरनाक था और तब उसने सोचा कि अपने सब सुख त्याग करके हमारे सुखों के लिए काम करते हैं थोड़ा आगे जाने पर युम्थांग की सारी जो घाटियां थी वो प्रियुता और उडेंड रोडों के फोलों से भरी हुई थी काफी तरह के वहां पर फ्लावर्स लगे हुए थे जिते ही ने रास्ते में बताया कि यहां पर बंदर का मास खाया जाता है बंदर का मास खाने से कैंसर नहीं होता यह उनका विश्वास है उसने आगे बताया कि कुटे का मास भी खाया हुआ है लेकिन लेखिका को उसकी बात पर विश्वास नहीं होता है लोगों को सुवर का दूद पीते हुए देखाया उसने यह भी बताया यूम्थांग वापस आकर उन्हें बड़ा बुरा लग रहा था मनी ने बताया कि पह कि बहुत सारी बाते उन्हें बताई रास्ते में उन्हें बहुत सारे देवी देवताओं का निवास स्थान भी दिखाई दिया और लोगों ने बताया कि जो यहां गंदगी फैलाएगा वो मर जाएगा और इसलिए लोग यहां पर गंदगी नहीं फैलाते हैं गंटों को द यहां से शुरू हो जाती है कि ऐसा संदरी है जो कभी भी समाप्त नहीं होता है इस प्रकार से यह है पूरा पार्थ उनके अनुभों का वर्नन है यहां पर मधू कांकरिया जी के जो उनके अनुभव रहे हिमाले की यत्रा के उसके बारे में यहां बताया गया है करते हैं अगर आपको समंद्रित कोई प्रशन में पूह सकते हो इसके इलावा यदि आपको साइच के अप consistent कर करके बताना आप इंग्रिश मीडियं उन्कियों या किसी और विश्य के आपको वन लाइनर कुश्चन चाहिए हैं तो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो थैंक यू फॉर वाचिंग अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए साथ ही बेल बटन को भी प्रेस करना ना भूलिए तक कि जो भी लेक्चर्स हैं उनके सभी के नोटिफिकेशन्स आपको सबसे पहले मिलें थैंक यू फॉर वाचिंग